नमस्कार दोस्तों, तो आप लोगों ने देखा होगा हम लोगों ने पिछली क्लास में आपका मध्य प्रदेश का एक सामान्य परिचय से किस किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं इस पर हम लोगों ने विस्तार से बात की हुई थी कि कितने तरह के क्वेश्चंस वहाँ से आपके पूछे जा सकते हैं। और याद रखिए, इसमें हम लोग मध्य प्रदेश राज्य गठन और पुनर्गठन से संबंधित आपके क्वेश्चंस देखेंगे। इसमें हम लोग विस्तार से नहीं पढ़ेंगे क्योंकि मुझे भरोसा है कि आप लोगों ने विस्तार से तो आप कई समझिए कि राज्य पुनर्गठन को आप लोगों ने कई जगह से पढ़ लिया होगा और कई बार भी पढ़ चुके होंगे आप लोग। लेकिन हमें यहाँ देखना है कि आखिर आपके प्रीलिम्स में या फिर आपके और भी आपके मध्य प्रदेश के एग्जाम होते हैं जैसे M P S I, M P police या व्यापम और भी एग्जाम करवाता है आपकी, उनमें किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। और मैं बार-बार आपसे बोल रहा हूँ कि आप लोग 50 बुक्स पढ़ लेते हैं, फिर भी आप देखते हैं कि जब भी आपके सामने क्वेश्चंस पेपर आता है तो आप लोगों को एक तरह से सॉल्व करने की स्थिति में नहीं रहते हैं। तो इसलिए मैं बार-बार एक और बात बोल रहा हूँ कि आप लोग जिस भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो उसके कम से कम 5 से 7 साल के क्वेश्चंस पेपर पुराने उठा के देख लीजिएगा। उन्हें खरीदना नहीं है कि खरीद के ले आए और एक अलमारी में डाल दिया आपने, उन्हें आप लोग सॉल्व करने की कोशिश किया करिएगा। उसके बाद आप लोग फिर से बुक्स पढ़ा करिएगा। और जब आप लोग बुक्स पढ़ते हैं तो आप लोग जैसे ही किसी लाइन में जाएंगे तो आप लोग तुरंत आपको मालूम चल जाएगा, अच्छा भोपाल को इस समय जिला बनाया गया था, आप लोग तुरंत समझ जाएंगे कि इससे इस तरह का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। समझ रहे हैं आप लोग? तो हम लोग आप समझिए कि 1947 में आप जानते हैं 15 अगस्त 1947 में हमें आज़ादी मिलती है। और आप सभी लोगों को मालूम होगा कि 1956 से पहले आप देखेंगे मध्य प्रदेश नाम का कोई राज्य नहीं हुआ करता था। आप समझ रहे हैं? आप देखते हैं कि 1947 से आपको 4 स्टेटों का नाम लोग आप लोग सुनते हैं, part A, part B, part C, Bhopal state. और ये सभी आप समझिए कि ये सभी आप लोगों को राजस्थान में कुछ भाग देखने को मिलेगा, महाराष्ट्र में, और जो छत्तीसगढ़ है आप तो जानते होंगे कि मध्य प्रदेश से अलग करके ही आपका छत्तीसगढ़ बनाया गया था। तो आप लोगों से पूछ लेगा कि छत्तीसगढ़ को मध्य प्रदेश से अलग कब किया गया था, तो 1 नवंबर सन 2000 में, ठीक है। 16 जिला जिलों को काटकर एक तरह से आपका छत्तीसगढ़ बनाया गया था। ये आप लोगों को याद रखना होगा। और याद रखिए पिछली क्लास आपकी MP GK important fact के नाम से जो आपकी प्लेलिस्ट सूची बनाई हुई है उसी में डली हुई है, ठीक है। तो इसमें आखिर क्वेश्चंस किस तरह के पूछे जा सकते हैं उन्हें हम लोग देख लेते हैं। एक तो सबसे पहले आप लोगों से पूछेगा कि पार्ट यानी कि 1956 से पहले कौन-कौन से एक तरह से स्टेट हुआ करते थे, उन्हें आप लोग देख लीजिए एक बार। देखिए ये है आपका मध्य प्रदेश, इसी की बात कर रहा हूँ, ठीक है। इसमें आपके पड़ोसियों को भी देख लीजिए अपने, राजस्थान हो गया, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात, ठीक है। ये 5 राज्यों से इसकी सीमा लगती है। ये भी कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है।
देखिए 1956 से पहले, यानी कि 1 नवंबर 1956 से पहले आप देखेंगे मध्य प्रदेश में आपके चार स्टेट हुआ करते थे 1956 से पहले। एक कौन कौन से थे इन्हें आप लोग पहले देख लीजिए। एक तो पार्ट आपका ए हुआ करता था, पार्ट ए। इसमें आप देखेंगे आप लोग कि इसे आप लोग सेंट्रल प्रोविंसेस, जिसे आप लोग सीपी बरार के नाम से भी जानते थे, तो याद रखिए जो पार्ट ए था इसे आप लोग सीपी बरार के नाम से भी जानते थे। और इसकी राजधानी की बात करें तो नागपुर देखने को मिलेगी, नागपुर, ये भी आपसे कई बार पूछ लेगा, तो याद रखिए कौन थी, नागपुर, ठीक है, एन से नागपुर, ये भी आप लोग याद रखिए। और इसमें आप लोगों को एक बात और याद रखनी होगी कि इसमें से आप देखिए दूसरा था आपका पार्ट बी, और इसकी राजधानी की बात करें तो कुछ समय के लिए आपको इंदौर देखने को मिलेगी और ग्वालियर, ठीक है, कुछ समय कुछ समय के लिए ये दोनों इसकी राजधानियां हुआ करती थी। और इसे आप लोग पार्ट बी को मध्य भारत के नाम से भी जानते थे, किसके, मध्य भारत के नाम से, ठीक है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना होगा। एक पार्ट सी हुआ करता था और इसकी राजधानी रीवा हुआ करती थी, जिसे आप लोग विंध्य प्रदेश के नाम से भी जानते थे। इसकी राजधानी की पार्ट सी की बात करें तो आपको कौन थी, रीवा और विंध्य प्रदेश इसे कहा जाता था, ठीक है। और एक भोपाल स्टेट हुआ करता था, कौन सा, भोपाल, और इसकी याद रखिए इसकी राजधानी भोपाल हुआ करती थी। ये चार स्टेट हुआ करते थे आपके। और आप लोग एक नाम को और सुनते हैं कि आपका उन्नीस सौ तिरपन में आता है राज्य पुनर्गठन आयोग, तो उन्नीस सौ तिरपन का, और इसके अध्यक्ष थे आपके फजल अली, फजल अली साहब, ठीक है। इनकी अध्यक्षता में एक तरह से राज्य पुनर्गठन आयोग आया था। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने आप देखेंगे कि ये एक तरह से आप समझिए कि इन्हीं की अनुशंसा पर एक तरह से आपका एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश mp नाम का एक राज्य अस्तित्व में आता है। तो ये आप लोगों से क्वेश्चंस पूछ सकता है कि राज्य पुनर्गठन आयोग की तरह से एक तरह से आप समझिए किसके अनुशंसा पर आपका मध्य प्रदेश राज्य बना था, तो राज्य पुनर्गठन आयोग की, और इसके अध्यक्ष कौन थे, फजल अली साहब। और आप लोगों को ये भी मालूम होगा कि पहला भाषाई आधार पर गठित होने वाला राज्य था आंध्र प्रदेश। इससे आपका क्वेश्चंस कई बार पूछ लिया है, ठीक है, ये आप लोग याद रखिए। अब आपसे क्वेश्चंस किस तरह का पूछा जा सकता है, तो आप लोगों से पूछा जा सकता है कि जो पार्ट ए था, पार्ट बी था, पार्ट सी था, पार्ट जो आपका भोपाल था, इनमें से कौन क्षेत्र आपका, कौन का किस स्टेट को पूरी का पूरा आपका मध्य प्रदेश में मिला लिया था, और कौन कौन से स्टेट को आप देखिए कुछ जिलों को आपका महाराष्ट्र में मिलाया गया, कुछ क्षेत्र को आप देखेंगे राजस्थान में मिलाया गया। तो पार्ट ए की बात कर लेते हैं सबसे पहले, जिसे आप लोग सीपी बरार के नाम से जानते हैं, और बता चुका हूं कि इसकी राजधानी नागपुर रही है। तो इसमें आप लोग बड़े ध्यान से सुनिए आप लोग, और बड़े शॉर्ट में लिखूंगा, ठीक है। बुल्डाना एक क्षेत्र हुआ करता था बुल्डाना, उसके बाद आप देखेंगे अकोला, ठीक है, उसके बाद अमरावती, उसके बाद आप देखेंगे यवतमाल, उसके बाद देखेंगे वर्धा, उसके बाद आप देखेंगे नागपुर, और उसके बाद देखेंगे भंडारा, बी से भंडारा, चांदा, ठीक है। इन आठ जिलों को महाराष्ट्र में मिला लिया गया। किसमें? महाराष्ट्र राज्य में मिला दिया गया था। फिर से आप लोग सुन लीजिए, क्योंकि कई बार पूछ लेता है कि पार्ट ए में से कौन सा क्षेत्र महाराष्ट्र में मिलाया गया था और कौन सा क्षेत्र आपका मध्य प्रदेश में मिलाया गया था। तो इन आठ को आप लोग पहले याद रखिए, बुल्डाना, अकोला, अमरावती, यवतमाल, वर्धा, नागपुर, भंडारा और चांदा, इन आठ जिलों को महाराष्ट्र में मिलाया गया था, ठीक है। और जो शेष आपका पार्ट ए बचा हुआ था, पार्ट ए का जो शेष भाग था उसे आपका मध्य प्रदेश में मिलाया गया था, mp में। ये आप लोग बड़े ध्यान से सुनिए। फिर आता है आपका पार्ट बी, पार्ट बी तो इसका कौन सा हिस्सा आपका मध्य प्रदेश में मिलाया गया और कौन सा क्षेत्र इससे बाहर गया? तो आप लोगों को मालूम होगा कि आप लोगों को पहले भी बताया हूँ कि इसकी राजधानी इंदौर ग्वालियर रहा करती थी और मध्य भारत के नाम से भी इसे जानते थे आप लोग। तो इसके एक तहसील को आप लोग याद रखिए, भानपुरा, भानपुरा इस तहसील को आपका मध्य प्रदेश में मिलाया गया था। और इसका एक गांव हुआ करता था सुनेल टप्पा, सुनेल टप्पा। कौन सा क्षेत्र? एक सुनेल टप्पा के नाम से, ठीक है, सुनेल टप्पा के नाम से। तो इसे कहा? राजस्थान में। इसका देखिए ये तहसील थी, इसका एक गांव था सुनेल टप्पा क्षेत्र, तो इसे आपका बनाया मिलाया गया था राजस्थान में। इसे आप लोग याद रखिए, इससे भी क्वेश्चंस आपके पूछ लेता है राजस्थान, ठीक है, आप लोग देखेंगे। और याद रखिए, और जो शेष भाग था इसका पार्ट बी का, इसे भी आपका मध्य प्रदेश में मिला लिया गया था, ठीक है। ये कहानी आपकी पार्ट ए पार्ट बी की खत्म होती है। जो पार्ट सी था, जिसे आप लोग, जिसकी राजधानी रीवा थी और विंध्य प्रदेश, इसे पूरा का पूरा पार्ट सी को पूरा का पूरा मध्य प्रदेश में मिलाया गया था। किसमें? mp में। अगर आपसे क्वेश्चंस पूछे कि किस पार्ट को पूरा को पूरा मध्य प्रदेश में मिला लिया था, तो पार्ट सी और भोपाल स्टेट को, भोपाल स्टेट को, ठीक है, ये आप लोग इन दोनों को मिलाया गया था। और पार्ट ए पार्ट बी को पूरी तरह से नहीं, इससे कुछ क्षेत्र आप देखेंगे पार्ट ए से महाराष्ट्र में चला गया था और पार्ट बी से आपका कुछ क्षेत्र राजस्थान में चला गया था। उन क्षेत्र को भी आप लोग याद रखिए। पूछ लेगा कि आपका पार्ट बी से कौन सा क्षेत्र आपका राजस्थान में गया था और आपको चार ऑप्शन दे देगा, तो आप लोग इन पॉइंटों को याद रख सकते हैं, ठीक है। एक कहानी बनती है आपकी। अब आ जाता है आपका एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन, और इसीलिए आप जानते हैं कि एक नवंबर को आपका मध्य प्रदेश दिवस भी मनाते हैं। तो एक आप लोगों को यहाँ पॉइंट याद रखना होगा कि जब एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश राज्य बनता है तो इसमें कितने जिले थे, कितने संभाग थे?
और कितना क्षेत्रफल था इसका, ये क्वेश्चंस तीन बन सकते हैं आपके। तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि आठ संभाग थे, फोर्टी थ्री यानी कि तैंतालीस आपके जिले थे। कितने? तैंतालीस आपके जिले थे। और आपसे अगर क्षेत्रफल की बात की जाए, क्षेत्रफल की, तो सबसे बड़ा राज्य हुआ करता था क्षेत्रफल में मध्य प्रदेश। कितना क्षेत्रफल था? चार लाख तैंतालीस हजार चार सौ छियालीस वर्ग किलोमीटर, ठीक है। और आप देखेंगे उसके बाद आप देखते हैं कि छत्तीसगढ़ अलग होने के बाद आपका मध्य प्रदेश क्षेत्रफल में दूसरे स्थान पर आ जाता है और आपका जो राजस्थान है ये पहले स्थान पर पहुंच जाता है। इनको भी आप लोग याद रखिए। फिर आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इसमें नए नए जिले कब जुड़े, क्योंकि आप जानते हैं कि भोपाल कोई जिला नहीं था। आपको मालूम है भोपाल पहले जिला नहीं था, सीहोर की एक तहसील हुआ करती थी। तो इससे भी आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं कि भोपाल को कब जिला बनाया गया था। तो याद रखिए फोर्टी थ्री आपके जब आपका मध्य प्रदेश की स्थापना होती है तब जिले रहते हैं। फिर आप देखेंगे वो छब्बीस नवंबर, कब? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ बहत्तर की डेट आती है, उन्नीस सौ बहत्तर, बहत्तर आप लोग एडजस्ट करना, ठीक है। उन्नीस सौ बहत्तर को दो जिले बनाए जाते हैं। कौन कौन से दो जिले थे? एक तो आपका भोपाल था, ये सीहोर से अलग करके बनाया गया था, और एक था आपका राजनांदगांव, ये दुर्ग से अलग करके बनाया गया था। तो ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भोपाल को किससे अलग करके नया जिला बनाया गया था और कब बनाया गया था। तो याद रखिए सीहोर से अलग करके उन्नीस सौ बहत्तर में बनाया गया था। एक साथ में आप देखेंगे राजनांदगांव बना था, नांदगांव ये दुर्ग से अलग करके बनाया गया था। इन दोनों को पॉइंटों को आप लोग ध्यान से याद रखिए, ठीक है। इस तरह आप देखेंगे तैंतालीस और दो कितने हो जाते हैं आपके, पैंतालीस, ठीक है। आप आगे बढ़ते हैं, पैंतालीस से आगे कब जिले जोड़े गए, तो एक आपको याद रखना है, एक आपका बी आर दुबे, इनकी अनुशंसा या इनकी अध्यक्षता में एक आपका आता है जिला पुनर्गठन आयोग, जिला पुनर्गठन आयोग, ठीक है। बड़ा मुश्किल होता है इस पर लिखना बोर्ड पर, छोटा सा है ना, ठीक है। तो आप लोग एडजस्ट, एडजस्ट करिए, ठीक है। तो जो आपका जिला पुनर्गठन आयोग बनता है बी आर, इस नाम को जरूर याद रखिए, पूछा जा सकता है, बी आर दुबे की अध्यक्षता में।
इसे समिति भी कह देते हैं आप लोग। तो ये देखिए बी आर दुबे की जो अध्यक्षता में जिला पुनर्गठन आयोग आता है और 10 आपके जिले जोड़े जाते हैं। कब? 25 मई, इस डेट को जरूर याद रखिए, 25 मई उन्नीस सौ अंठानवे को, उन्नीस सौ अंठानवे को। इनमें कौन-कौन से जिला आपका मध्य प्रदेश का शामिल था? इसमें आप देखेंगे 4 जिले तो आपके मध्य प्रदेश के थे और 6 जिले आपके छत्तीसगढ़ के थे। इसमें मध्य प्रदेश को आप लोगों को याद रखना है, इन्हीं से क्वेश्चंस पूछे जाएगा। तो इस मध्य प्रदेश के 4 जिले थे बड़वानी, श्योपुर, कटनी, डिंडोरी, इन्हें आप लोग याद रखिए। इस तरह आप देखेंगे कितने हो जाते हैं, 45 और 10 55, ठीक है। यानी कि इस बी आर दुबे की अध्यक्षता में जो जिला पुनर्गठन आयोग आता है और इसकी अनुशंसा पर आपके 10 जिले जोड़े जाते हैं 25 मई उन्नीस सौ अंठानवे में। इस तरह आपके हो जाते हैं टोटल 55, ठीक है। पर उन्नीस सौ अंठानवे में ही आप देखेंगे सिंहदेव समिति आती है, सिंहदेव समिति कब आती है? उन्नीस सौ अंठावन की ही बात है। तो इसकी अनुशंसा पर आप देखेंगे 6 जिले बनते हैं। कितने? 6 जिले जोड़े जाते हैं। ये बात है याद रखिए, 10 जून उन्नीस सौ अंठानवे को आपके 10 उन्नीस सौ अंठानवे को 6 जिले बनाए जाते हैं और तो 55 और 6 कितने हो जाते हैं? 61। कितने? इकसठ, इकसठ, ठीक है। इन दो, दो समितियों को जरूर याद रखिए आप लोग। जिला पुनर्गठन आयोग आपका बी आर दुबे की अध्यक्षता में बना था उन्नीस सौ अंठानवे में ही। इसके तहत आप देखेंगे 10 जिले जोड़े गए थे। एक था आपका सिंहदेव समिति, इसके अंतर्गत आपकी इस समिति की अनुशंसा पर 6 जिले जोड़े गए थे, उन्नीस सौ अंठानवे की ही बात है, ठीक है। फिर आप देखते हैं कि 1 नवंबर सन 2000 को, 1 नवंबर सन 2000 को आपके कितने, एक नया जिला, नया राज्य बनता है छत्तीसगढ़। क्या? छत्तीसगढ़। और आप जानिए कि एक क्वेश्चन बन सकता है आपसे कि जब मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ कब अलग हुआ था, तो आप लोगों को 1 नवंबर सन 2000 को, और कितने जिलों को लेकर छत्तीसगढ़ बना था, तो 61 में से आपके 16 जिले कहाँ चले गए थे? छत्तीसगढ़ में। तो 16 जिलों को लेकर आपका छत्तीसगढ़ नया राज्य बना था, ठीक है, ये आप लोग याद रख सकते हैं। अब याद रखिए छत्तीसगढ़ के बनने के बाद सन 2000 में आपके कितने जिले बचते हैं मध्य प्रदेश में? 9 तो आपके संभाग बचते हैं और आपके 45 जिले बचते हैं। कितने? 45। अब आप देखेंगे आगे जिले और भी तो जुड़े, आज आप देख रहे हैं कि टोटल आपके 52 जिले हैं, 10 संभाग बने हुए हैं। तो ये नए नए जिले कब बने, इन्हें भी आप लोग देख लीजिए। आप देखेंगे एक बॉस समिति के बारे में आप लोग सुनते हैं, कौन? बॉस।
ये सुभाष चंद्र बोस नहीं थे, बोस समिति की अनुशंसा पर। ये कब की बात है? ये आपकी बात है पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त सन 2003 की। और इसमें आपके तीन नए जिले जोड़े जाते हैं, तीन नए जिले जोड़े जाते हैं। कौन-कौन से थे? एक तो आपका था खंडवा, खंडवा से अलग करके बुरहानपुर, माफ करिए बुरहानपुर आपका जिला बना था। किससे अलग करके? ये भी पूछा जा सकता है कि बुरहानपुर किससे अलग होकर नया जिला बना था और कब बना था, तो ये भी आप लोग याद रखिए, खंडवा से अलग करके। एक अनूपपुर, अनूपपुर बनाया गया था शहडोल से अलग करके, एक अशोकनगर बना था आपका गुना से अलग करके। ठीक है, इस तरह से आप देखते हैं कि 45 से जिले बचे थे आपके छत्तीसगढ़ अलग होने के बाद, और 45 में आप तीन जोड़िए तो 48 जिले हो जाते हैं। ठीक है, उसके बाद आप देखेंगे सन 2008 में आपके दो जिले बनते हैं। सन 2008 में, यानी कि सत्रह, सत्रह मई 2008 को कौन-कौन से जिले बनते हैं? दो। एक तो आप जानते हैं कि अलीराजपुर, कौन था? अलीराजपुर। दूसरा था आपका सिंगरौली। इन दो को याद रखिए। आपसे अगर क्वेश्चंस पूछता है कि अलीराजपुर को कब जिला बनाया गया था, तो 2008 में 17 मई, मई 2008 को। सिंगरौली को भी आपका दो हज़ार अठारह, दो हज़ार आठ में ही जिला बना था। इस तरह आप देखते हैं 48 दो कितने हो जाते हैं? 50। ठीक है, फिर आता है दो हज़ार, दो हज़ार तेरह का वक्त, सोलह अगस्त, सोलह अगस्त 2013। और आप देखेंगे इसमें एक नया जिला बनाया जाता था। कौन सा जिला था? आगर मालवा। किससे अलग करके बनाया गया था? शाजापुर से। अगर आपसे पूछता है कि आगर मालवा कब जिला बना, तो 16 अगस्त सन 2013 को। किससे अलग करके बनाया गया था? शाजापुर से। तो इस तरह आपके टोटल हो जाते हैं इक्यावन। फिर आता है अक्टूबर 2018। कब? अक्टूबर 2018। और एक नया जिला बनता है निवाड़ी। और इससे क्वेश्चंस मुझे लगता है कि पूछा जा सकता है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि निवाड़ी सबसे छोटा जिला है। जनसंख्या के बारे में बात कर लीजिए, चाहे फिर आपका क्षेत्रफल में, ठीक है। और याद रखिए आपका टीकमगढ़ से अलग करके निवाड़ी जिला बनाया गया है, जो आपका तहसील ओरछा थी और आपकी जो आप देखते हैं पृथ्वीपुर थी और निवाड़ी, इन तीनों को मिलाकर आपका निवाड़ी जिला बना है। ओरछा अब आपका याद रखिए टीकमगढ़ में आता है, ना कि, माफ करिए निवाड़ी में आता है, ना कि टीकमगढ़ में। एक क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। इस तरह अभी टोटल कितने जिले हो जाते हैं? अभी करंट की बात कर रहा हूँ, आगे नए जुड़ते हैं तो आप देखिए कि आप लोग करंट से अपडेट होते रहा करना, उसमें आप लोग देखते रहिए। आपके बावन तो जिले हैं, और आप देख दस संभाग हैं, ठीक है। तो ये अभी टोटल आप लोगों को देखने को मिलेंगे। एक क्वेश्चन और आपसे बन सकता है। क्या क्वेश्चन बन सकता है? एक तो क्वेश्चन आपसे बन सकता है कि दो समितियों के बारे में पहले भी बता चुका हूं, इन्हें आप लोग बड़े अच्छे से याद रख लेना। एक समिति का नाम तो है बी आर दवे समिति, ये उन्नीस सौ तिरासी में आई थी। और डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेगा कि बी आर दवे समिति कब आई थी, तो याद रखिए उन्नीस सौ तिरासी में। और एक है आपकी एम एस सिंहदेव समिति, ये जून उन्नीस सौ अंठानवे में आई थी। तो ये आप लोग इनसे दो याद रखिए, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि सबसे जनसंख्या में बता ही चुका हूं कि सबसे छोटा जिला निवाड़ी है और सबसे एक तरह से आपका जनसंख्या और क्षेत्रफल में दोनों में है। और क्षेत्रफल में बात करें तो छिंदवाड़ा है सबसे बड़ा और जनसंख्या में इंदौर में। पिछली क्लास में भी ये बात कर चुका था मैं। अब आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि कौन से जिले में कौन सा एक तरह से आपका संभाग में कौन सा जिला पड़ता है, या आपसे पूछे कि निवाड़ी जो नया जिला बनाया गया किस संभाग में आता है, तो इसे भी आप लोग देख लीजिए। सबसे पहले आप लोग देख लीजिए जबलपुर को। कहाँ? जबलपुर को। एक बार मैप्स में देख लीजिए तो मुझे लगता है कि बेहतर याद भी रहेगा। देखिए ये है आपका मध्य प्रदेश का मैप्स और इसमें जबलपुर आपको ये देखने को मिलेगा, ठीक है। और जबलपुर संभाग का आप देखिए कि इसका मुख्यालय आपको जबलपुर में देखने को मिलेगा। इसमें कौन-कौन से जिले शामिल हैं और क्षेत्रफल में सबसे बड़ा संभाग है, आप लोग समझ रहे हैं, तो ये भी आप लोगों को याद रखना होगा। एक तो याद रखिए इसमें जबलपुर खुद शामिल है और इसमें आपका देखेंगे आप लोग एक आपका, फिर आप देखेंगे कटनी शामिल है इसमें। उसके बाद आप देखेंगे कटनी के बाद जाएंगे नरसिंहपुर, तो नरसिंहपुर आपका शामिल है इसमें। उसके बाद आप देखेंगे छिंदवाड़ा भी इसमें शामिल है और उसके बाद आप देखेंगे सिवनी भी इसमें शामिल है और इसके बाद आप देखेंगे इसमें आपका बालाघाट भी शामिल है, मंडला भी शामिल है इसमें और आपका डिंडोरी भी इसमें शामिल है, ठीक है। इस तरह से आप देखेंगे टोटल आठ जिले आपके सागर संभाग में स्थित हैं, सागर सागर संभाग में हैं, ठीक है, ये आप लोग याद रखिए। दूसरा अगर बात करें आपसे कि इंदौर संभाग की बात कर लेते हैं, तो देखिए इंदौर एक जिला आपका इंदौर ही शामिल है और इंदौर संभाग का मुख्यालय भी आपको इंदौर में ही देखने को मिलेगा, ये आप लोग याद रखिए। और आठ जिले आपको इंदौर में भी देखने को मिलेंगे। इसमें कौन-कौन से शामिल हैं? एक तो आपने इंदौर देख लिया, धार भी देख लिया, धार आपका शामिल है इसमें। एक आप देखेंगे झाबुआ आपका शामिल है, ये है आपका झाबुआ, ये भी इंदौर संभाग में आपका शामिल है, ठीक है। और उसके बाद अलीराजपुर भी आप देखेंगे इंदौर संभाग में शामिल है। और पश्चिमी निमाड़ जिसे आप लोग क्या कहते हैं, खरगोन, ये भी आपका शामिल है। और खरगोन के बाद आप देखेंगे पूर्वी निवाड़ जिसे आप लोग खंडवा कहते हैं, ये भी आपका शामिल है। और याद रखिए बड़वानी भी शामिल है और बुरहानपुर। इस तरह से टोटल आपके आठ इंदौर में भी हैं। आपसे क्वेश्चंस किसी भी तरह का पूछ लेगा, आपसे पूछ लेगा अरे अलीराजपुर किस संभाग में आता है, ठीक है, तो ये आप लोगों को याद होना चाहिए। फिर आप लोग भोपाल को भी देख लीजिए, तो भोपाल में कौन कौन सा आपका जिला शामिल है, एक तो भोपाल में ही है, और याद रखिए भोपाल संभाग का मुख्यालय भोपाल में ही देखने को मिलेगा, ठीक है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। भोपाल हो गया, उसके बाद आप देखेंगे सीहोर भी इसमें शामिल है, उसके बाद आप देखेंगे रायसेन भी शामिल है, राजगढ़ भी शामिल है इसमें, ये राजगढ़ हो गया आपका शामिल है, और उसके बाद विदिशा। इस तरह से टोटल पाँच जिले आपके भोपाल संभाग में भी शामिल हैं। फिर आपका आता है ग्वालियर की भी बात कर लेते हैं, ठीक है, सबकी बात कर लेते हैं, कोई नहीं छूटेगा। तो ग्वालियर संभाग का मुख्यालय देखिए ग्वालियर में ही देखने को मिलेगा, इसमें पांच जिले आपको देखने को मिलेंगे। एक तो आपका ग्वालियर है, उसके बाद आप जाएंगे तो शिवपुरी है इसमें, इसमें आपका शिवपुरी के बाद आप देखेंगे गुना भी इसमें शामिल है, अशोकनगर भी इसमें शामिल है, और इसमें दतिया भी आपका शामिल है। इस तरह से टोटल इसमें पांच जिले आपके शामिल हैं, ठीक है। इसके बाद आप याद रखिए रीवा संभाग के बारे में बात कर लेते हैं। ये है आपका रीवा, तो रीवा खुद शामिल है आपका, और याद रखिए रीवा संभाग का मुख्यालय आपको रीवा ही देखने को मिलेगा। इसके अंतर्गत आपके चार जिले हैं, एक तो रीवा, सतना, उसके बाद आप देखेंगे सीधी, सिंगरौली। ये सिंगरौली वही है जहां से आप देखते हैं कि साढ़े बयासी डिग्री जो आपकी मानक रेखा है, समय रेखा, वो गुजरती है, ठीक है, मध्य प्रदेश के एकमात्र जिले से होकर जाती है, ये भी आप लोग याद रखिए। उसके बाद आप देखिए उज्जैन में, उज्जैन संभाग को भी देख लीजिए। उज्जैन संभाग का आपका मुख्यालय भी उज्जैन में ही देखने को मिलेगा। देखिए इनका मुख्यालय जिनका इनके ही अंदर है, मतलब उज्जैन का मुख्यालय उज्जैन में है, ग्वालियर का मुख्यालय ग्वालियर में ही है, रीवा संभाग का मुख्यालय रीवा में है। लेकिन इनका देखिए, जैसे आपने एक नाम सुना होगा, जैसे चंबल है, चंबल संभाग का मुख्यालय चंबल में नहीं मुरैना में है, तो इनसे क्वेश्चंस ज़्यादा पूछ लेता है, ठीक है। उज्जैन की अगर बात करें हम लोग तो उज्जैन में आपका उज्जैन जिला भी शामिल है, इसके अंतर्गत सात जिले आपको शामिल देखने को मिलेंगे। उज्जैन के बाद आप देखेंगे देवास, ये है आपका देवास भी इसमें शामिल है। उसके बाद आप देखेंगे शाजापुर, फिर आप देखेंगे आगर मालवा, उसके बाद आगर मालवा के बाद रतलाम, उसके बाद आप देखेंगे मंदसौर, नीमच। इस तरह से आपके सात जिले हो जाते हैं। किसमें? उज्जैन जिले में, उज्जैन संभाग में। फिर आता है आपका सागर, और आप जानते हैं ये है सागर। तो सागर का मुख्यालय, सागर संभाग का मुख्यालय सागर में ही देखने को मिलेगा। पहले इसमें पांच जिले हुआ करते थे, लेकिन अब नया जिला आपका निवाड़ी भी सागर में आता है। जो नया जिला आपका टीकमगढ़ से अलग करके बनाया गया है, ये सागर संभाग में आता है, ठीक है, याद रखिए इसे कंठस्थ। तो इसमें कौन कौन सा जिला शामिल है? एक तो सा, सागर ही शामिल है। उसके बाद आप देखेंगे दमोह, जो दमोह है ये भी आपका सागर में ही आता है। उसके बाद आप देखेंगे पन्ना, ये पन्ना है आपका, पन्ना, छतरपुर, टीकमगढ़, निवाड़ी, ये आपके छह जिले आते हैं किसमें? सागर में। ठीक है, ये आप लोग याद रखिए। फिर आता है आपका चंबल संभाग, और चंबल संभाग का मुख्यालय बता दिया हूं कि मुरैना में है। ठीक है, ये आप लोग याद रखिए। चंबल के बारे में आप लोग काफ़ी सुने होंगे, पान सिंह तोमर। ठीक है, तो इसमें कौन कौन से जिला आता है? एक तो मुरैना आता है, भिंड आता है और एक आपका श्योपुर आता है। इसमें टोटल तीन जिले आते हैं आपके, किसमें? चंबल संभाग में। ठीक है, एक आपका है नर्मदापुरम संभाग, इसका मुख्यालय आपको देखने को मिलेगा होशंगाबाद। कहाँ? होशंगाबाद, ये है आपका होशंगाबाद। और याद रखिए इसका, इसे पहले होशंगाबाद नाम के नाम से भी जानते थे आप लोग, लेकिन 2008 में आपने देखा होगा कि होशंगाबाद से अलग संभाग का नाम बदलकर नर्मदापुरम कर दिया गया था। ठीक है, तो इसे भी आप लोग याद रखिए। और इसमें कौन-कौन से जिले शामिल हैं? एक तो आप लोगों को याद रखना है कि नर्मदापुरम संभाग का मुख्यालय आपको होशंगाबाद में देखने को मिलेगा। और इसमें अगर हम जिलों की संख्या बात करें तो तीन जिले आपको शामिल देखने को मिलेंगे। एक तो आपका होशंगाबाद हो गया और एक आपका हरदा हो गया, ये है हरदा और बैतूल, ये तीन जिले हैं आपके होशंगाबाद में। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिए। एक है आपका शहडोल, क्या है? शहडोल संभाग। तो इसमें कौन-कौन से जिले आपके शामिल हैं? तो एक तो आप देखेंगे इसमें शहडोल में आपका देखने को मिलेगा, आपको शहडोल देखने को मिलेगा एक तो, समझ रहे हैं, दिख रहा है आप लोग, एक शहडोल हो गया आपका इसमें जिला, एक आपका उमरिया हो गया और एक आपका अनूपपुर हो गया। तो शहडोल संभाग में अभी आपके तीन जिले हैं। ठीक है, ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। और शहडोल संभाग का मुख्यालय भी शहडोल में ही देखने को मिलेगा। ठीक है, और इसका गठन हुआ था 14 जून 2008 को। ठीक है, शहडोल संभाग का गठन हुआ था। तो इसमें तीन आपके जिले शामिल हैं। तो यही क्वेश्चंस मुझे लगता है कि आपके राज्य पुनर्गठन जो आपका चैप्टर है सेकंड, इससे आपके क्वेश्चंस यही पूछे जा सकते हैं। और मुझे नहीं लगता है कि इससे कोई बाहर आपका क्वेश्चंस जाने की उम्मीद भी है। कब कब कौन से जिलों को बनाया गया ये आप लोगों को याद रखना है ज़रूर, क्योंकि इनसे क्वेश्चंस पूछे जाने की संभावना भी रहती है, ये भी आप लोगों को याद रखना होगा। ठीक है, चलिए तो आगे हम लोग इतिहास में आपके देखेंगे इतिहास से कौन-कौन से क्वेश्चंस बन सकते हैं। ठीक है, इतिहास की भी हम लोग बात करेंगे। ठीक है, इसे आप लोग देखते रहिएगा।